Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. आप सभी प्यारे प्यारे दोस्तों का, बच्चों का और लर्नर्स का स्वागत है इस लर्निंग प्लेटफॉर्म पे। तो आज दोस्तों यहाँ पर जो हम क्लास कंटिन्यू कर रहे हैं, तो ये जो क्लास है ये हमारी युवराज बैच की क्लास है। आगे बढ़ने के पहले बता दें ये कौन सा बैच है, ये युवराज बैच की क्लास है। और युवराज बैच जो हमारा चलता है वो छोटे बच्चों के लिए होता है, बेसिक क्लासेस के लिए होता है, ओके, कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए होता है, जो छोटे मोटे कॉम्पिटिटिव एग्जाम से लेकर के बड़े बड़े कॉम्पिटिटिव एग्जाम, रेलवे, एसएससी, ओके। तो यहाँ पर आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, यहाँ पर हम कंप्रहेंशन या UNSEEN PSSAGE पढ़ने वाले हैं पार्ट टू। इसके पहले UNSEEN PSSAGE हमने जो है पार्ट वन कर लिया है, ओके। तो अब हमारे पास क्या है यहाँ पर पार्ट टू। तो आइए दोस्तों स्टार्ट करते हैं UNSEEN PSSAGE पार्ट टू की। देखते हैं आज हमारे पास क्या है खास। तो ये आ चुकी है हमारे पास वो फाइल जिसको हमको पढ़ना है, जिसको हमको एनालाइज करना है। आइए तो सबसे पहले क्वेश्चन को करने के पहले आप लोग डायरेक्शन जरूर पढ़ा करिए। पता नहीं हो सकता है कि आप मान के चले गए कि UNSEEN PSSAGE ही दिया गया है, वही क्वेश्चन दिया गया, कुछ और पूछ ले, तो इसलिए कभी डायरेक्शन जरूर पढ़ा करो। देखो डायरेक्शंस क्या कह रहा है, कह रहा है क्वेश्चन नंबर 61 टू 80 तक there are four passages in this section. चार पैसेज दिए गए हैं। Each passage is followed by five question. हर पैसेज में पांच क्वेश्चन है। Read each passage carefully and answer the question that follow. For each question, four problem answer A, B, C, D are given. Only one out of these is correct. हाँ, मतलब चार ऑप्शन में से केवल एक सही है और आपको उस एक सही को टिक करना है कि वो कौन सा सही है। आ जाओ भाई, तो पैसेज नंबर वन की शुरुआत करते हैं। पैसेज नंबर वन क्या कह रहा है? च्यूइंग गम। च्यूइंग का मतलब क्या होता है भाई साहब? च्यूइंग का मतलब होता है चबाना। च्यूइंग का मतलब होता है chewing gum was discovered a thousand years ago, ago by the Mayans of Mexican jungles. Okay, by the Mayans in the Mexican jungles. तो भैया मैक्सिकन जंगल में एक जगह है, है ना, और वहां पर मैक्सिकन जंगल में किसके द्वारा खोजा गया? मायांस के द्वारा। किसके द्वारा खोजा गया? मायांस के द्वारा। तो अब आप सोच रहे होगे यार ये मायांस क्या होता है, तो I believe कि मायांस जो है ना किसी प्रकार की जाति या कोई ग्रुप होता होगा, उनका नाम है मायांस। क्या नाम है?
माया।
मायांस। तो ये मायांस के द्वारा खोजा गया।
ट्राइब्स क्या?
ठीक है, देखते हैं ट्राइब्स क्या होते हैं। एक क्वेश्चन यहाँ पर पूछा बच्चों ने कि ट्राइब्स क्या होते हैं। ट्राइब्स का मतलब होता है आदि आदिवासी जाति, मतलब जो जंगल में रहते हैं, जंगल की क्रॉप्स को ध्यान रखते हैं, उनका जंगल हमारी सभ्यता से दूर रहते हैं, उनको ट्राइब्स बोलते हैं।
अगर पच्चीस साल तक
हम लोग एक दो साल जंगल में जाके रह लें तो भी हम लोग ट्राइब्स नहीं कहलाएंगे। उनका जन्म, उनका जन्म भी वहीं होता है।
पच्चीस साल
नहीं, ये तो मुझे नहीं पता एग्जैक्टली कि कितने साल तक वो रह लें, है ना।
अगर पच्चीस साल तक रह लिए तो फिर हम लोग ट्राइब्स माने जाते।
ये कहाँ लिखा है भाई पच्चीस साल तक रहने ट्राइब्स माने?
मेरी मेरी में लिखा है
ओके, बहुत अच्छी जानकारी यहाँ पर युवराज ने दी है कि भाई अगर कोई 25 साल तक जंगल में रह लेता है तो उसे ट्राइब्स माना जाता है। बट मुझे जानकारी नहीं थी इस चीज़ की, बट मेरी नज़र में ट्राइब्स जो जो जंगल की फसलों की देखरेख करते हैं, वहीं की रिसोर्सेज पर पूरे पूरे डिपेंड होते हैं, जंगल में ही पलते हैं, जंगल में ही पढ़ते हैं, मतलब बड़े होते हैं और पढ़ते नहीं हैं, बड़े होते हैं और वहीं की फसलों को बेच वगैरह करके वो थोड़ा सा अपना काम चलाते हैं, तो उसको बोलते हैं अपन लोग, उनको अपन ट्राइब्स बोलते हैं।
ट्राइब्स
खैर आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे आ जाते हैं वापस अपने टॉपिक पे। तो हम क्या कर रहे थे भाई साहब, ये कह रहा है कि chewing gum is the gum discovered by the thousand year ago by the Mayans. Mayans कोई वहाँ की जाति होगी, कुछ लोग होंगे। In the Mexican jungle they found a liquid leaking from a sapodilla tree. लो भाई साहब, एक वो उन्होंने फाउंड मतलब पाया, फाउंड मतलब पाया, उन्होंने पाया कि एक लिक्विड है, एक लिक्विड, लिक्विड मतलब क्या होता है, हिंदी में बोलते हैं लिक्विड का मतलब तरल, लिक्विड मतलब ऐसी चीज जो बहती है, ऐसी चीज जो बहती है।
पाया। बह
तो लिक्विड पाया उन्होंने जो बह रहा था, कहाँ से लीक कर रहा था, लीक कर रहा था मतलब बह रहा था, है ना, कहाँ से, सैपोडिला नाम के ट्री से, सैपोडिला नाम के ट्री से।
ये कौन सा ट्री है?
ये कोई नाम होता होगा, सैपोडिला कोई ट्री होता होगा, एग्जैक्टली मुझे, मैंने कभी नहीं देखा कि सैपोडिला ट्री कैसे होता है, और वैसे भी ये मैक्सिकन जंगल में पाया जाता है, तो भाई कहाँ पर मैक्सिको जगह है सैपोडिला ट्री?
मैक्सिको मैक्सिको है एक जगह।
हाँ मैक्सिको, हाँ मैक्सिको एक शहर है, कंट्री है, एग्जैक्टली मैक्सिको एक कंट्री है।
कंट्री है।
तो सैपोडिला ट्री से पाया जाता है। As it was out, at is sorry as it oozed out, okay, it is oozed out, it thickened into something that they called chicle, okay, that was chewable and tasty. क्या कह रहा है, it it oozed out, oozed out का मतलब समथिंग, ओके, तो oozed out का मतलब है, as it oozed out means बह निकलता है, मतलब छाल तोड़ करके अपने जो पेड़ की जो बार्क होती है ना उसको तोड़ करके ये बाहर आता है, क्योंकि लिक्विड होता है और ये oozed out मतलब बह जाता है। ओके, किस किस ट्री से बात कर रहे हैं, सैपोडिला ट्री।
और रबर
तो सैपोडिला ट्री ले आप लोग एक बार देख लो। तो ये जो ट्री आपके सामने दिख रहा है ना, ये सैपोडिला है और ये इसके फल है, मतलब कैसे हैं, अपने यहाँ चीकू होता है ना वही है ये। ओके चीकू, यस।
चीकू ही है।
तो सैपोडिला ट्री इस तरीके का होता है। तो इसमें से क्या होता है, कुछ चीज़ें, ये फ्लो, ये जो लिक्विड होता है ये बाहर आ जाता है। ओके, ये जो फ्लो लिक्विड होता है कहाँ जाता है, बाहर। Today workers called chicleros still collect collect chicle. Today workers workers called chicleros, मतलब आज के दिन में जो वर्कर होते हैं उनको क्या करते हैं, चिकलेरोज, है ना, जिनको हम चिकलेरोज कहते हैं, स्टिल कलेक्ट चिकल, वो चिकल को कलेक्ट करते हैं, मतलब जो गम होता है जो उसके अंदर से निकलता है उसको वो कलेक्ट करते हैं।
ठीक है। कहते हैं।
The chicle is boiled to remove the water, chicle को गर्म किया जाता है, उबाला जाता है, जिससे उसका पानी बाहर निकल जाए। When it is made into slabs about thirty pound each, forty था थर्टी पाउंड्स।
पाउंड
देखो भाई, जैसे क्या है कि मैक्सिको में जो वेट को मापा जाता है ना, वेट को मेजर किया जाता है, उन लोग वेट को किसमें मेजर करते हैं? पाउंड में। किसमें मेजर करते हैं?
पाउंड में।
पाउंड में। हाँ, तो थर्टी नहीं, पाउंड उनकी करेंसी नहीं है, पाउंड उनका वेट मेजर करते हैं, है ना।
उनकी करेंसी है क्या?
तो मैक्सिको में वो लोग किसमें नापते हैं?
पाउंड।
पाउंड में। It then made into slabs about, slab मतलब कि एक तरीके के बड़े बड़े पट्टे, बड़े बड़े पट्टे, बड़ी बड़ी पट्टियाँ बनाई जाती हैं स्लैब की, each about thirty pounds, about thirty pounds, ठीक है ना।
पट्टे। pound.
It slabs about thirty pounds each और फोर्टीन किलोग्राम ईच, मतलब कि ये जो होती हैं इनका जो वजन होता है पाउंड में तीस, तीस पाउंड कह लो या कितने किलोग्राम, फोर्टीन किलोग्राम, कितने किलोग्राम, फोर्टीन किलोग्राम की बड़े बड़े स्लैब बनाए जाते हैं, बड़ी बड़ी पट्टियाँ बनाई जाती हैं।
फोर्टी।
Okay, these slabs are sent to gum factories. अब इन स्लैब को, ये जो बड़े बड़े पट्टे बनाए गए हैं जैसे लकड़ी के तख्ते होते हैं ना, इनको गम की फैक्ट्री में, च्युइंग गम की फैक्ट्री में आ, भेज दिया जाता है।
हाँ। भेड़।
अब भाई गम की फैक्ट्री में भेज के इनमें क्या होगा, इनमें फ्लेवर डाला जाएगा, इनमें शक्कर मिलाई जाएगी, इनको शेप कलर किया जाएगा।
होगा कलर।
These there it mixed with several several ingredients. Ingredients का मतलब जानते हो क्या होता है? इंग्रेडिएंट्स का मतलब होता है उसके अंदर डाली वाली जाने वाली चीजें, समझ गए ना, उसके अंदर डाले जाने वाली चीजें।
चीज़।
इंग्रेडिएंट्स को हिंदी में बोलते हैं घटक। क्या बोलते हैं? घटक। जी हाँ, घटक मतलब जो जो चीज़ें मिलाई जाती हैं। जैसे मैं बोलूँगा भाई कि आप जो है घर में, अगर मान लो आप कभी फुल्की खाने गए, तो एक फुल्की जो होती है, फुल्की, प्लेन फुल्की जिसको आप कच्ची फुल्की भी बोल सकते हैं, उसके इंग्रेडिएंट्स क्या क्या होते हैं? तो फुल्की में भाई इंग्रेडिएंट के में आटा पड़ा होता है, सूजी पड़ी होती है, इसमें तेल भी होता होता है कि नहीं होता?
हाँ होता है।
तो ये सब क्या इसके इंग्रेडिएंट्स हैं, है ना। इंग्रेडिएंट्स टू स्वीटन, मीठा करने के लिए, सॉफ्टन, मुलायम करने के लिए, फ्लेवर, खुशबू देने के लिए, एंड कलर, कलर देने के लिए इसको हम क्या करते हैं, इसमें ये मिलाते हैं। चलो भाई, तो आ गए हैं इसके क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 61 सबसे पहले उठाते हैं हम, देखते हैं 61 का क्या होगा। Yes, blank discovered the chewing gum. किसने डिस्कवर्ड किया च्युइंगम को?
दाम्यानस
सो सिंपल है भाई, द मायान्स। ओके, आंसर होगा इसका ए। देखिए चेक करिए, सही है, 61 का ए।
सही है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, blanks are the worker, 62, blanks are the worker who collect chicle. Chicle को कलेक्ट करने वाले वर्कर का नाम क्या है?
सी। चिकल चिकलरोस।
यस, चिकलरोज। ओके, तो चिकलरोज जो है करेक्ट आंसर है 62 का C.
सही है।
Okay, slabs of chicle are sent to, किसमें भेजा जाता था भाई?
गम फैक्ट्री।
गम फैक्ट्री, बिल्कुल सही है, 63 का B correct answer. Then several ingredients are added to the chicle to do all of following thing except two. Okay, देखो soften, flavor, sweeten, thicken.
क्या?
कह रहा है कि गम फैक्ट्री में जो इंग्रेडिएंट्स ऐड किए जाते थे चिकल में, वो क्या नहीं करते थे? एक्सेप्ट मतलब लिखा इसके अलावा, इसके अलावा क्या करते थे? एक्सेप्ट टू डू इट, इसके अलावा क्या करते थे? मतलब कुछ बताना है जो नहीं करते थे। एक सॉफ्ट एंड मुलायम करते थे, फ्लेवर देते थे, स्वीट एंड मीठा करते थे, थिक एंड मोटा करते थे।
मुलायम करते ठीक नहीं करते।
करेक्ट आंसर क्या होगा?
ठीक है।
करेक्ट आंसर है इसका 64 का सी, करेक्ट आंसर है थिक एंड। ओके, उसको मोटा नहीं करते थे भाई, उसको तो पतला करेंगे। A suitable title for the passage will be, इस पैसेज के लिए सुटेबल टाइटल क्या है आपके हिसाब से? इस पैसेज के लिए जो पूरी कथा कहानी आपने ऊपर पढ़ी है, इसके लिए सुटेबल टाइटल क्या है? A the gum, the gum यानी कि गम के बारे में जानकारी दी है, Chiclero, okay, the story of Chiclero, the story of chewing gum. बताइए बेस्ट टाइटल क्या है?
The story of chewing gum.
बिल्कुल exactly the story of chewing gum, क्योंकि पूरी कथा च्युइंगम के बारे में है, तो स्टोरी, हाँ, तो 65 का करेक्ट आंसर है डी।
ये सिक्सटी फाइव है ना? हाँ
ओके, चलिए वेरी गुड, तो 5 में से 5 सही हो गए आपके, है ना?
द चिकलेरो नहीं हो सकता।
नहीं, इसका आंसर द चिकलेरो नहीं है, क्योंकि ये पूरी कहानी च्युइंगम के बारे में, चिकलेरो के बारे में नहीं है ये कहानी। चिकलेरो के बारे में थोड़ा सा बात किया है, बट ये पूरी पूरी कहानी कहाँ घूम रही है?
गम
च्युइंगम के बारे में। यस और नो, देखो आप ध्यान से, शुरुआत भी कहाँ से हुई है? च्युइंगम से, और खंत भी कहाँ पे हो रहा है?
च्युइंग गम
गम के बारे में ना। तो इस तरह पूरी कहानी जो च्युइंगम के लिए। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, पैसेज नंबर 2 करते हैं। पैसेज नंबर 2 है, देखो भाई साहब, okay, India is a land of pilgrims. Pilgrims मैंने बताया था कि श्रद्धालु, जो पूजा पाठ के लिए भक्त लोग एक दूसरी जगह जाते हैं, श्रद्धालु। एंड पिलग्रिमेजेस, पिलग्रिमेजेस मतलब उनके श्रद्धा स्थान, श्रद्धा स्थान, नहीं, यस, हॉली प्लेसेस, बिल्कुल सही, उनके श्रद्धा स्थान, पवित्र स्थल, बिल्कुल सही है।
हॉली प्लेसेस पवित्र पवित्र स्थल।
India is a land of pilgrims and pilgrimages, the only the holy places whether in the hills और इन द प्लेन। इनके, इनकी पवित्र जगहें जो कि हिल्स पे होते हैं, मतलब कहाँ, पहाड़ों पे होते हैं, और इन द प्लेन्स, या तो कहाँ पे होते हैं, प्लेन्स, यानी प्लेन्स को हिंदी में बोलते हैं पठार।
हम्म, पहाड़ों पे।
क्या बोलते हैं? पठार। समतल जगह को बोलते हैं पठार। क्लियर हो गया ना?
समतल मतलब जो एकदम फ्लैट हो।
जो फ्लैट जगह पे, एग्जाम फ्लैट जगह पे, जैसे फॉर एग्जांपल आप बात करें, वैष्णो देवी जो है वो हिल्स पे है। कहाँ पे है वो?
हाँ हिल्स पे।
हिल्स पे है। बट आपका जो वो है, अ, पुरी का उड़ीसा का मंदिर, कौन सा मंदिर?
नहीं
जगन्नाथ मंदिर, वो कहाँ पे है? वो फ्लैट एरिया पे है, पठार पे है। समझ में आया? वो कहाँ पे है? पठार पे है। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ?
हाँ।
यस। तो वो are generally situated on the river banks और बाय द सी। ये जो है ये जो है आर जनरली, ये सामान्य तौर पे मतलब आम तौर पे सिचुएटेड मतलब स्थित हैं on the river bank. River मतलब नदी, बैंक मतलब किनारा, या तो ये नदी के किनारे पर स्थित हैं और बाय द सी, या ये समुद्र के किनारे पर स्थित हैं। ओके, जैसे रामेश्वरम समुद्र के किनारे पर है, द्वारिका समुद्र के किनारे पर है, जगन्नाथपुरी समुद्र के किनारे पर है।
हाँ।
ओके, और यदि हम बात करें रिवर के किनारे पर तो महाकालेश्वर धाम रिवर के किनारे पर है, शिप्रा नदी, ओके, शिप्रा नदी, शिप्रा, शिप्रा, शाह, शिप्रा नदी के किनारे पर है।
शिप्रा शिप्रा की चित्रा
Okay, it is not only the religious people who visit these place of pilgrimages. It is not only the religious people who visit these places of pilgrimages. ऐसा नहीं है कि केवल धार्मिक लोग ही इन रिलीजियस प्लेसेस पे जाते हैं। ऐसा नहीं है कि केवल धार्मिक लोग ही इन रिलीजियस प्लेसेस में जाते हैं।
धार्मिक लोग मतलब
धार्मिक मतलब जो भगवान की पूजा पाठ करने वाले होते हैं, केवल वो ही नहीं जाते हैं, मतलब उसके अलावा भी बहुत सारे लोग जाते हैं। यस और नो?
सब
सब लोग जाते हैं, हर कोई जानते हैं। यस और नो? कोई पार्टी करने जाता है, कोई टूर के लिए जाता है, कोई अपनी फैमिली विजिट के लिए जाता है, कोई नज़ारे देखने के लिए जाता है, कोई वेकेशंस में जाता है, कोई इंजॉय करने जाता है।
कोई वेकेशन में जाता
मान लो नदी है तो कोई ज़रूरी है कि नदी में नहाने वगैरह गया हो, मंदिर भी पड़ गई हो तो घूम करके आ गया। ओके, सो प्लीग क्या लिखा हुआ था? It is not only the religious people who visit these places of pilgrimages. It is not only, वे केवल रिलीजियस पीपल नहीं होते हैं जो इन प्लेसेस को विजिट करते हैं, but also travellers and sight sight seers. Okay, but also traveller, मगर वे यात्री भी होते हैं, एंड साइट सीयर्स, नज़ारे देखने वाले, from all over India and abroad, from all over India जो भारत के चारों तरफ से होते हैं, एंड अब्रॉड, अब्रॉड मतलब बाहर से, अब्रॉड मतलब विश्व, बाहर से, विदेशों से।
बाहर
Wherever two or more river meet, जहां पर दो या दो से ज्यादा, wherever two or more river meets, जहां पर दो या दो से ज्यादा रिवर्स मिलती हैं, pilgrims come to bath, pilgrims क्या करते हैं, आते हैं, श्रद्धालु आते हैं और नहाते हैं।
गंगा मिलती है।
गंगा मिलती है, प्रयाग में नाम है, तीन नदियां मिलती हैं, गंगा यमुना सरस्वती, गंगा यमुना सरस्वती, वो तीनों नदियां यहाँ पे मिलती हैं, वहां पर लोग जाते हैं नहाने के लिए, उस जगह को बोलते हैं प्रयाग।
ब्रह्मपुत्र
क्या बोलते हैं?
प्रयाग।
प्रयाग, यस। एंड वर्शिप, और पूजा करते हैं, बिकॉज, हाँ वही प्रयागराज, प्रयाग ही है, प्रयागों का राजा Prayagraj.
वो प्रयागराज होता है ना प्रयाग।
Because the places are supposed to be holy, क्योंकि पूजा करते हैं, क्योंकि इन चीज, इन जगहों को क्या माना गया है, पवित्र माना गया है। One such place is Haridwar. ऐसा एक प्लेस क्या है?
Haridwar
Haridwar, which is situated on the bank of river Ganga.
Ganga
जो हरिद्वार है वो गंगा नदी के किनारे बसा हुआ है।
किनारे
आइए बात करते हैं क्वेश्चन की। Number one question, holy places are visited by religious people, sightseers as well as, बताओ भाई किसके द्वारा देखा जाता है? ये तो क्वेश्चन से ही देख लेना अपन को कि हॉली प्लेसेस कौन कौन विजिट करता है। Religious people, sightseers as well as
travellers
travellers. Exactly, तो यहाँ पे भी दिया हुआ है, यस ट्रैवलर्स। ये देखिए ट्रैवलर्स, तो इसका पूरा का पूरा आंसर हमको वहाँ से उठा करके रख देना था। Travellers is the correct answer. चलिए next question 67, which one of the following is synonym of the generally. Generally मतलब क्या होता है? आमतौर पे। क्या बोलते हैं?
आमतौर
आमतौर पे, समझ गए ना? इसको हिंदी में बोलते हैं सामान्यतः, सामान्यतः है ना। जनरली, जनरली मतलब ज्यादातर एक तरीके से, है ना, मतलब होता रहता, कोई नई बात नहीं है, कोई नई बात नहीं है।
जनरली मतलब ज़्यादातर भी नहीं है।
जैसे यहाँ पर इन, इंडिया में या हम जो जिस एरिया में रहते हैं यहाँ पर धूप निकलना कोई नई बात, सामान्यतः धूप निकलती रहती, जनरली ज़्यादातर निकलती रहती।
नहीं है।
तो बताना है कि बताइए इसमें जनरली वर्ड का सिनोनिम, सिनोनिम मतलब पर्यायवाची क्या है। ओके 67 क्वेश्चन का बताइए, usually, publicly, occasionally, eventually.
हाँ usually है। Public public
Usually, publicly मतलब होता है जनता के बीच में, ओकेजनली मतलब खास मौके पर, ओके, इवेंचुअली का मतलब भी होगा कभी कभार कोई विशेष मौका पड़े तो।
पब्लिसिंग मतलब ये नहीं होता फैलाना पब्लिक
प, प, पब्लिक, पब्लिकली वो पब्लिसिटी है, ये पब्लिकली है।
पब्लिक और वो एक और होता है ना पब्लिसिटी जनता जनता में हाँ वही।
हाँ वो पब्लिसिटी होता है, उसको कहते हैं फैलाना, जनता के बीच में फैलाना, एग्जैक्टली। चलिए आइए अगला क्वेश्चन करते हैं। तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा यूजुअली। क्या होगा? यूजुअली, ठीक है ना।
हाँ।
चलिए जैसे sixty eight, the places are is considered holy where two or more river meet. Here the antonym of the word holy. Low holy का एंटोनिम, एंटोनिम मतलब विलोम, हॉली का मतलब होता है पवित्र, पवित्र का उल्टा क्या होगा?
विलोम। पवित्र
दूषित, दूषित गंदा, है ना।
दूषित
पवित्र मतलब साफ, जिसको आप मतलब अच्छा है, है ना।
हाँ।
और इसका उल्टा क्या होगा? दूषित, है ना। पवित्र का उल्टा क्या होगा? दूषित, ठीक है ना। एक तरीके से
मतलब
श्रापित कह लो, है ना, श्रापित, हाँ।
श्रापित घातक
तो 68 का आप बताइए आंसर क्या होगा? गॉडली, रिलीजियस, अरे भाई पवित्र का रिलीजियस तो हो ही नहीं सकता है।
रिलीजियस तो
ओके,
रिलीजियस वो है क्या?
सिनोनम है।
हाँ नहीं, रिलीजियस का मतलब होता है धार्मिक, रिलीजियस का मतलब होता है धार्मिक, और ये हॉली का मतलब पवित्र, तो पवित्र का उल्टा पूछ रहा है।
और हॉली मतलब पवित्र।
पवित्र का उल्टा मतलब गंदा टाइप का, शापित टाइप का, तो शापित का मीनिंग हिंदी में होता है कर्स्ड, तो करेक्ट आंसर क्या होगा इसका?
कल
कर्स्ड, ठीक है ना, C U R S E D, cursed.
सी
Cursed मतलब क्या होता है? शापित। क्या होता है?
शापित।
शापित, है ना भाई। पवित्र में नहा करके इंसानों के भाग्य खुल जाते हैं, और जो चीज़ शापित होगी वहां पर जाकर के इंसानों के भाग्य बर्बाद हो जाएंगे, हाँ है ना।
हम्म, हाँ।
तो यस, अगला question 69, people come to bath bath and worship in the Ganga as its water is. लोग आते हैं गंगा की नदी में और नहा करके इसकी पूजा करते हैं। क्यों, क्यों करते हैं? नंबर वन, इसका पानी क्या है? हॉली है, कूल है, ठंडा है, क्लियर एंड क्लीन है, हेल्दी है।
होली है।
बताओ भाई पूजा करने का कारण क्या है उनका?
होली।
बिल्कुल सही बात है भाई, उसका पानी पवित्र है। क्या है?
पवित्र।
पवित्र है। कूल तो कई जगह का पानी है भाई, कूल नहाना है तो आप नॉर्थ पोल की नदियों में नहा लो, वहाँ के बड़े बड़े ओशियंस में, अंटार्कटिका के चले जाओ।
अंटार्कटिका।
Clean and clay, clear and clean बहुत सारे पानी है, बट हाँ बहुत सारी नदियाँ हैं, हेल्दी तो हर जगह का पानी है, ठीक है ना।
ब्रह्मपुत्र है, नर्मदा।
चलिए question number 70, people go on pilgrimage because they are, they are curious, explorer, religious, old. बताइए लोग क्यों जाते हैं?
रिलीजियस।
एग्जैक्टली वो रिलीजियस होते हैं, धार्मिक होते हैं, इसलिए वो जाते हैं।
सेवेंटी का सी है।
70 का बी करेक्ट आंसर। चलिए तो नेक्स्ट चलते हैं पैसेज नंबर 3 की तरफ।
सिक्सटी नाइन गलत था बस।
चलिए पैसेज नंबर 3 की तरफ चलते हैं। पैसेज नंबर 3 क्या कहता है देखते हैं।
हम्म,
Okay, passage number 3, it was Ajit's birthday. Okay, यह अजीत का बर्थडे था। It was Ajit's birthday. Okay, so फिर से एक बार बताता हूं मैं क्या लिखा है। इट वॉज अजीत्स बर्थडे, ये अजीत का बर्थडे था। All his friends and relatives had gathered. Gathered मतलब इकट्ठा हुए थे। गदर्ड मतलब ऑल, मतलब उसके सारे friends and relatives had gathered, इकट्ठा हो चुके थे, क्योंकि जहां हेड लगता है उसका मतलब होता है चुके थे।
इकट्ठा
हेड का मतलब क्या होता है?
चुके
चुके थे। ही रिसीव्ड मैनी गिफ्ट्स, उसने बहुत सारे तोहफे, गिफ्ट्स मतलब तोहफे प्राप्त किए थे, पाए थे। There were books, toys and clothes, वहां पर थे, क्या क्या थे? बुक्स थे, टॉयज खिलौने थे और क्लोथ्स थे।
किताबें
Ajit's aunt gave him a surprise gift, a rose sapling. Ajit की चाची ने, ओके, गिव हिम दिया था अ सरप्राइज गिफ्ट, एक सरप्राइज, एक मतलब कि एक एकदम से चौंका देने वाला तोहफा, सरप्राइजिंग मतलब चौंका देने वाला। ओके, अ रोज सैपलिंग, एक गुलाब का पौधा, गुलाब का पौधा, समझ गए ना?
पौधा।
Ajit like his aunt's gift the best. Ajit ने अपनी ऑन्ट यानी चाची की गिफ्ट को द बेस्ट, सबसे अच्छा पसंद किया। And once ran to the garden and planted the sapling. और वंस और एट वंस मिलते ही, एट वंस सबसे पहले वो कहाँ गया? गार्डन में गया और उसे प्लांट किया और उसे प्लांट किया। Ajit watered the plant every day. Ajit जो है हर दिन पौधे को पानी देता था। As soon as he woke up in the morning, जैसे ही वो सुबह उठता था, he would rush to see how much the plant had grown. वो देखने के लिए भागता था। रश मतलब दौड़ना, रश मतलब दौड़ना, टू सी देखने के लिए, how much the plant had grown, पौधा कितना बढ़ चुका था।
दौड़ना।
One day he saw two little rose buds peeping out. उसने एक दिन देखा, वन डे ही सॉ, उसने एक दिन देखा था टू लिटिल रोज बड्स, दो लिटिल रोज के बड्स, बड्स मतलब एक तरीके से जिसमें से कलियाँ खिलती हैं, हाँ छोटे छोटे फूल होते हैं उनको बड्स बोलते हैं, जो बस निकलना शुरू ही होते हैं, है ना।
कली।
दो पत्तियों के बीच में से फूल निकलना शुरू होता है ना, तो इसको बड्स बोलते हैं।
हाँ।
क्या बोलते हैं इसको?
बर्ड्स।
हम्म, ओके। उसने एक दिन देखा कि two little buds, rose buds peeping out. Peeping out, वैसे पीपिंग का मतलब होता है झांकना, मतलब यहाँ पे पीपिंग का मतलब है कि जस्ट ऐसे बाहर की तरफ निकलने की कोशिश हो रही थी ना। He kept watching the buds bloom into a beautiful yellow roses. He kept watching the buds. उसने वॉच किया, देखता रहा कि किस तरीके से जो बड्स हैं वो ब्लूम हो रहे हैं। ब्लूम मतलब उनका विकास हो रहा है, इनटू ब्यूटीफुल येलो रोजेस, मतलब जो बड्स हैं खुल करके क्या बन गए, ब्यूटीफुल येलो रोजेस, गुलाब बन गए पीले कलर के। He was happy and thrilled, वो हैप्पी था, एंड थ्रिल्ड, थ्रिल्ड मतलब उसके अंदर एक तरीके से मैंने बताया ना, थ्रिल्ड का मतलब रोमांचित, कुछ नया कर, करने का उसके अंदर फीलिंग आया कि मैंने कुछ, हाँ कि मैंने कुछ रोमांचित कर लिया, कुछ अच्छा नया कर लिया।
मतलब नया करने का।
With his mother's help he plucked the flowers, अपनी माँ की मदद से उसने फ्लावर को प्लग किया। Okay, he gifted the first two roses his mother and sister. उसने शुरुआत के जो दो फूल थे अपनी मम्मी को और अपनी बहन को दिया। Ajit decided to plant more sapling in his garden. Ajit ने डिसाइड किया, निर्णय लिया कि अपने गार्डन में वो और सैपलिंग लगाएगा। चलो आ जाओ तो कर दें इसके question number one. Ajit best birthday gift was a what?
Rose sapling.
बिल्कुल सही, रोज सैपलिंग, देखने की जरूरत भी नहीं है, पहला आंसर है। चलिए क्वेश्चन नंबर 72 देखते हैं क्या कह रहा है। As soon Ajit woke up he, बताओ भाई जैसे ही जागता है तो वो क्या करता है?
Be rushed to see the sapling.
बिल्कुल सही, rush to see the sapling, वो देखने जाता है कि सैपलिंग कितनी बड़ी हो गई। Third 73 question, how many rose buds appeared first? उसको कितने बड्स देखने को मिले शुरुआत में?
आंसर C two
करेक्ट आंसर, उसको दो बड्स देखने को मिले। फिर 74, Ajit gift the first two roses. Ajit ने पहले शुरुआत के दो रोजेस किसको दिए?
his mother and sister.
Exactly exactly, उसकी मदर को और सिस्टर को। What the word thrilled means? Word thrilled का मतलब क्या होता है? सैड, सरप्राइज, एक्साइटेड, एफ्रेड। भाई एफ्रेड का मतलब होता है डरा हुआ, सैड का मतलब होता है उदास, एक्साइटेड का मतलब होता है उत्सुक एकदम, अरे मेरे को मौका मिल जाए एकदम, भगवान क्या होने वाला है, है ना, ऐसा क्या हो जाएगा। सरप्राइज मतलब चौंकना, सरप्राइज मतलब बिल्कुल वो एक्साइटेड रहता था।
Excited.
क्या रहता था?
Excited.
एक्साइटेड। थ्रिल का मतलब थ्रिल्ड मतलब एक्साइटेड, थ्रिल मतलब एक्साइटेड।
Excited.
ओके, तो करेक्ट आंसर 75 का क्या है भाई साहब? 75 का बी एक्साइटेड। चलिए, तो ये पैसेज भी हमारा पूरा हुआ। आई होप आप लोग को अच्छे से समझ में आया होगा दोस्तों। नेक्स्ट नेक्स्ट नेक्स्ट,
Questions. अरे
ओके, अभी और अब नेक्स्ट पैसेज है। ओके, चलिए अगला पैसेज करते हैं। Okay guys, so ready for the passage number 4। Okay, so what this passage saying, the neem tree is known as the village pharmacy, गांव की फार्मेसी मतलब दवाई की दुकान।
हाँ।
Due to the medicinal benefits of its seed, क्योंकि इसके बीज के मेडिसिनल मतलब हाँ मेडिसिनल बेनिफिट्स होते हैं, नहीं फर्टिलाइजर नहीं बेटा, मेडिसिनल मतलब कि इसकी जो मेडिस बीज होते हैं, मेडिसिनल को हिंदी में बोलते हैं औषधि।
फर्टिलाइजर। फर्टिलाइजर बनता है।
क्या बोलते हैं?
औषधि।
औषधि मतलब दवाई से रिलेटेड, उसके अंदर बहुत सारी खूबियां पाई जाती हैं।
औषधि और जड़ी बूटी में क्या फ़र्क?
हाँ वही जड़ी बूटी औषधि सब एक ही चीज़ होती है, है ना। उसके अंदर बहुत बेनिफिट्स होते हैं। कौन से वाले? जड़ी बूटी के बेनिफिट्स कह लो या औषधि वाले बेनिफिट्स या उसके मेडिकल बेनिफिट्स होते हैं। Okay, hmm, bark and leaves, bark मतलब छाल, लीव्स मतलब पत्तियां।
छाल या
It is called arista, arista in Sanskrit, arista in, हाँ भाई तो नीम को संस्कृत में क्या कहते हैं?
अरिस्ता। अरिस्ता।
Arista. In Sanskrit which means perfect, which means perfect, imperishable and complete. Imperishable and complete मतलब जिसको अलग नहीं आके जैसा कि, या and complete, and complete.
complete पूरा।
Neem oil plays an important role in pest control and also and can also in use replacement of mosquito repellent, replacement for mosquito repellent. फिर से पढ़ देता हूं एक बार। Uh, neem oil plays an important role in pest control. Pest control का मतलब क्या होगा? तो पेस्ट कंट्रोल का मतलब हुआ करता है कीटों को, छोटे छोटे कीटों को भगाने वाला, छोटे छोटे कीड़ों को, कीट को भगाने वाला।
भगा।
जो कीट पतंगे लग जाते हैं आपके खाने वगैरह में, मतलब गेहूं वगैरह में, उनको दूर भगाता है। इसलिए पहले के समय में लोग जो था गेहूं में क्या मिला के, तो गेहूं में क्या मिलाते थे वो लोग, छोटी छोटी नीम की पत्तियां जो है, नीम की पत्ती मिला करके रखते थे जिसमें कीड़े नहीं लगते थे।
और गोबर भी यूज़ करते थे।
ओके, नहीं, गोबर एक अलग चीज़ है, गोबर को क्यों मिलाओगे भाई खाने में, है ना, गोबर को नहीं मिला सकते हो, वो गोबर अलग चीज़ के लिए। Pest control and also be used in replacement replacement for mosquito repellent, और यह मॉस्किटो रिपेलेंट के विकल्प में भी इस्तेमाल किया जाता है। विकल्प मतलब अगर कोई और चीज़ नहीं, अगर आपके पास कछुआ अगरबत्ती नहीं है तो आप उसकी जगह में क्या लगा दो, नीम की पत्तियां जला दो, नीम की पत्तियां जला दो तो मच्छर भग जाएंगे।
जला दो।
Neem and cakes, sorry neem seed cakes and नहीं है, neem seed cakes are used at fertilizer. जी हाँ, नीम का जो सीड होता है जिसको बोलते हैं निबोली, क्या बोलते हैं, निबोली, येलो येलो यस कलर की है ना, तो येलो कलर की जो निबोली होती है उसके, उसके बीज को निकाल करके पेस्ट बनाया जाता है।
हाँ मैं खाया हूँ।
क्या बनाया जाता है?
बीज को।
हाँ, उसकी छोटे छोटे अंदर जो बीज निकलते हैं उसके बीज को निकाल करके उन बीजों को पीस करके, उनके सीड्स को पीस करके पेस्ट बनाया जाता है।
ये मस्टर्ड को भी
और उस पेस्ट का जो यूज़ होता है वो फर्टिलाइज़र, फर्टिलाइज़र मतलब पेड़ों को ताकत देने के लिए जो बनाई जाती हैं दवाइयाँ, उनके लिए इस्तेमाल होता है। A paste of neem leaves use for treat chicken pox. जी हाँ, नीम की पत्तियों का जो पेस्ट बनाया जाता है उसको चेहरे पे लगाया जाता है। चेहरे पे एक बीमारी होती है जिसको बोलते हैं चिकन पॉक्स। क्या बोलते हैं इसे? हिंदी में बोलते हैं चेचक। क्या बोलते हैं? चेचक, जिसमें दाग पड़ जाते हैं छोटे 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 छोटे, उन दाग को हटाने के लिए नीम का इस्तेमाल होता है चेहरे पे लगाने के लिए।
नहीं सुना हूँ मैं।
Neem twigs commonly refer to as datun. नीम की जो डालियां होती हैं ना, नीम की डालियों को हम क्या बोलते हैं? दातून। And use to tooth brush in villages. और गांव के लोग इसका विलेजेस में किसके तरह इस्तेमाल करते हैं? टूथ ब्रश की तरह। The bark and roots are also use. इसकी बार्क यानी कि छाल भी यूज होती है, रूट्स मतलब इसकी जड़ भी इस्तेमाल होती है। इन पाउडर्ड फॉर्म, किस फॉर्म में? पाउडर। इनको पीस करके पाउडर बना दिया जाता है। To control fleas and ticks on pets. Okay, fleas and ticks on pets मतलब ये दो प्रकार की बीमारी हैं जिनको fleas and pets, pics ticks बोलते हैं। और ये किन में होती है? जानवरों में। किस में होती है?
जान।
जानवरों में। फ्लीज एंड पिक्स जो होती है किस में होती है? पेट्स जो होती है अपने पेट्स में होती हैं। क्लियर हुआ? क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? ओके, चले आइए क्वेश्चन करते हैं। तो बहुत ही इजी क्वेश्चन है। अब फार्मेसी इज, ले भाई फार्मेसी क्या है भाई बताओ, फार्मेसी क्या होता है? फार्म हाउस, प्लेग्राउंड की medical store.
फार्म, अरे बाप रे, medical
Pharmacy medical store होती है। क्या होती है? मेडिकल स्टोर का ही दूसरा नाम क्या होती है?
farm
फार्मेसी, जहां दवाइयाँ वगैरह मिलती हैं, तो फार्मेसी मतलब medical store. The part of the neem tree that is useful for the farmers. Farmer के लिए कौन सा पार्ट इंपॉर्टेंट है बताइए?
seed, fertilizer,
सीड्स, बिल्कुल सही बात है, वो लोग उसकी सीड का पेस्ट बनाते हैं फर्टिलाइजर का, तो correct answer seeds. Which part of the following is not a synonym of perfect? Perfect का सिनोनिम कौन सा नहीं है? परफेक्ट मतलब क्या होता है? एकदम शानदार, ठीक, बिल्कुल ठीक। देखो इधर, तो परफेक्ट का सिनोनिम कौन सा नहीं है? फ्लूट, फॉल्टलेस, फॉल्टलेस मतलब कि दोष रहित, बिना किसी परेशानी के, जिसमें किसी प्रकार का एरर ना हो। सीमलेस, फ्लॉलेस, ब्लैमिश्ड। तो आपको बताना है कि इसमें कौन सा है सिनोनिम।
ब्लेमिश
ओके, परफेक्ट का, परफेक्ट का आपको बताना है सिनोनिम क्या है। तो करेक्ट आंसर इसका ब्लैमिश्ड। क्या है इसका? ब्लैमिश्ड। इसका करेक्ट आंसर है ब्लैमिश्ड। ब्लैमिश्ड मतलब एक तरीके से जिस पे कोई ब्लेम लगा हो, जिस पे किसी प्रकार का धब्बा लगा हो, ओके, जो कलंकित हो, जिस पे दोष हो, जिस पे कोई ना कोई, जिसके दोष हो, दोष गुण, गुण का उल्टा क्या होता है? दोष।
हाँ।
कहते हैं ना गुण है, गुण मतलब अच्छी चीज़ है, दोष मतलब बुरी चीज़ें। तो जिसके ऊपर कुछ बुरा निशान लगा हो, कुछ बुराई हो, उसको बोलते हैं ब्लैमिश्ड। क्या बोलते हैं?
ब्लेमिश
ब्लैमिश्ड। बाकी देखिए परफेक्ट का होता है फॉल्टलेस, मतलब सीमलेस एंड फ्लॉलेस। फ्लॉलेस मतलब कोई कमी नहीं, फ्लॉलेस मतलब कोई कमी नहीं।
कोई कमी नहीं।
चलिए अगला क्वेश्चन नंबर 79 करते हैं। The word pest in the passage means. Pest का मतलब क्या होता है भाई? Pest, the word pest in the passage means. देखो यहाँ पे यूज आया था in role in pest control, role in pest control.
pest
तो पेस्ट का मतलब मैंने बताया था, पेस्ट का मतलब होता है कीड़े, पेस्ट का मतलब कीड़े, जिनको हिंदी में बोलते हैं कीट। क्या बोलते हैं?
की
कीट। एक वर्ड आता है हिंदी में कीट पतंगा। क्या यूज होता है?
कीट पतंग।
कीट पतंगा। तो ये छोटे छोटे कीड़े होते हैं, इनको हम बोलते हैं कीट पतंगे, ठीक है ना। तो पेस्ट का मतलब क्या है? देखिए पेस्ट का मतलब the an insect that destroyed crops, ऐसी छोटे छोटे कीड़े जो फसलों को बर्बाद कर देते हैं। एन एंग्री पर्सन, एक गुस्सा इंसान।
ओ भाई।
डर्टी वाटर, गंदा पानी। पॉल्यूशन। बताइए पेस्ट का मतलब क्या होगा?
An insects an insect that destroy
Exactly exactly an insect that destroy crops, जो फसलों को बर्बाद कर दे उस इंसेक्ट को अपन पेप्स, पेट्स बोलते हैं, यहाँ पे पेस्ट बोलते हैं, पेस्ट।
pest.
ओके चलिए तो ये भी सही है, 79 का A correct answer. Neem blank are used at tooth brushes. बताओ भाई नीम की क्या इस्तेमाल होती है टूथब्रश के लिए? ट्विक्स। क्या होती हैं? ट्विक्स। तो करेक्ट आंसर इसका क्या होगा? सी, नीम की डाल। डाल को क्या बोलते हैं? ट्विग। डाल को क्या बोलते हैं? ट्विग। तो करेक्ट आंसर है इसका,
जो ब्रांच से फैली होती है।
हाँ, जो ब्रांच से निकली होती है। ब्रांच तो बड़ी मोटी होती है, ब्रांच से जो छोटी छोटी डालियां निकली होती है, डालियां, डालियों को क्या बोलते हैं?
हाँ।
ट्विग। डालियों को क्या बोलते हैं?
तो और उससे भी निकली रहती है।
उहुं, उहुं, उसको ट्विग ही बोलते हैं, डालियों से। अब डालियों से तो पत्ती निकली होती फिर, है ना, तो ट्विग होती है डालियाँ, ठीक है।
हाँ।
चलिए तो ये रहा आज का हमारा कंप्रहेंशन पैसेज वाला पार्ट जिसको हमने पूरा कर लिया है। So thank you so much for being with us. This is Lokesh sir signing off. Have a nice day. जय हिंद, जय भारत, बाय बाय।